आपका टाइम आएगा। अब WishList तैयार कर लेनी चाहिए, यानी कि वो विश जो आपकी पूरी होनी है उनकी एक लिस्ट। मित्रों, एक बहुत महत्वपूर्ण भविष्यवाणी लेकर के आज आपके बीच में उपस्थित हुआ हूँ। ज्योतिष एक प्रॉपर विज्ञान है, ग्रहों पर आधारित, किंतु परंतु वाली बात नहीं है। पॉइंट टू पॉइंट आप सब कुछ बता सकते हैं यदि आपने अध्ययन अच्छे से किया है। ये वर्ष दो हज़ार तेईस ऐतिहासिक वर्ष है। ये वर्ष दो हज़ार तेईस तीस साल के बाद शनि के अपनी मूल त्रिकोण राशि में आ जाने से ऐतिहासिक है। इस वर्ष दो हज़ार तेईस में वो वो चीज़ें आपको जीवन में देखने को मिलेंगी जो ऐतिहासिक होंगी, क्योंकि जब जब शनि मूल त्रिकोण राशि में आते हैं, अपनी राशि में आते हैं, ये आज की वीडियो शनि को <laughs> लेकर के नहीं है, मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ। बट जब जब शनि मूल त्रिकोण राशि में आते हैं तब तक इतिहास बनता है और पहले चार महीनों में विशेष रूप से बनेगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति भी मीन में है, शनि कुंभ में है, यानी कि कितने बढ़िया ग्रह संयोग बन गए कि दो महान ग्रह अपने अपने घरों में। उसके बाद गुरु का तो परिवर्तन हो जाएगा। और इस वर्ष में आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि और जो बाकी के ग्रह हैं वो भी सपोर्ट कर रहे हैं, सहयोग प्रदान कर रहे हैं। इसका मतलब बहुत कुछ बहुत सारी राशियों को प्राप्त होने जा रहा है। वीडियो को पूरा और अंत तक सुनने से आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा। अब मैं आपसे बात करूंगा इस फरवरी से लेकर के और आपको पूरे वर्ष में अंत तक क्या क्या प्राप्त हो सकता है, और कुछ अगर विशेष ऐसा समय हो तो उससे भी आपको अवगत कराना चाहूँगा। तो सबसे पहले आज मैं डिस्प्ले में राशि का नाम दिखाना चाहता हूँ, मेष। मैं आज किस राशि की बात करूँगा, कितनी करूँगा, वो कुछ आज हमें आपसे सिर्फ बताते चले जाना और आपको सुनना है। तो जितने भी जातक मुझे मेष के अभी सुन रहे हैं, आपसे मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपके लिए इस वर्ष में और विशेष रूप से जो मेन विश है आपकी, अगर आपकी जॉब को लेकर के विश है तो वो आपकी पूरी हो जाएगी। अगर आपकी ट्रांसफ़र प्रमोशन को लेकर के विश है तो वो पूरी हो जाएगी। अगर आपकी विश है कैरियर को लेकर के तो वो पूरी हो जाएगी। यदि आपकी विश है राज्य सरकार के अंदर किसी बड़े पद को प्राप्त करने की तो वो विश आपकी पूरी हो जाएगी। और इसके अलावा आपकी विश को पूरा करने के लिए तड़का लगाने का काम अप्रैल महीने के बाद से, यानी कि मई महीने से देवगुरु भी करेंगे। ये आपको भाग्य की विश पूरी करेंगे, ये आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता लेकर के आएंगे, और यही देवगुरु बृहस्पति आपके संतान की समृद्धि भी करेंगे और कुछ अकस्मात धन लाभ का योग भी बनाएंगे। तो यानी कि धन लाभ वाली विश पूरी हो रही है, इधर भाग्य को सपोर्ट मिल रहा है। और जो लोग बहुत समय से ये सोच रहे थे कि हमारा बस एक यात्रा हो जाए, हम एक अच्छी धार्मिक यात्रा कर लें, या हम ये जागरण करा लें, या जिनके धर्म को लेकर के इच्छाएं चल रही थी तो उनकी वो विश पूरी हो जाएगी। कहने का अर्थ ये हुआ कि आपके लिए सभी मेष राशि के जातकों जो ग्रह गोचर है वो काफ़ी ज़्यादा अनुकूल बनता हुआ नजर आ रहा है, इसमें किसी प्रकार का कोई दो मत नहीं है। अब मैं आपसे बात करना चाहूँगा कि अगर हम और थोड़ा दूरदर्शी होकर के सोचें तो जो शनि का रोल रहेगा आपके जीवन में वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है पूरे वर्ष लाभ के दृष्टिकोण से। अब बात करते हैं नेक्स्ट, बात करना चाहूँगा मिथुन राशि के बारे में। आपकी जो विश पूरी होनी है, सबसे पहले विश आपकी पूरी होगी पैसे की। जो धन धान्य को लेकर के आप परेशान पीड़ित चल रहे हैं, आपको पैसा वापस प्राप्त होगा और साथ में आपका जो मान सम्मान आपने खो दिया था वो विश आपकी पूरी होगी और आपके सुख समृद्धि को लेकर के जो आपका तनाव चल रहा था वह तनाव आपका विशेष रूप से इस वर्ष में पूरा होगा। इसके अलावा जो शनि आपसे टेढ़े चल रहे थे वो शनि सीधे हो जाएंगे, तो शनि के द्वारा भी आपकी विश पूरी होगी, ऐसा आपकी Kundli, आपकी राशि यहाँ पर इशारा कर रही है। तो दोस्तों ये मिथुन राशि वालों के लिए ये विश पूरी होगी। इसके अलावा और क्या हो सकती है? देखिए, इसके अलावा हो सकती है उन लोगों को जो लोग संतान को लेकर के चिंतित हैं, संतान सुख नहीं मिल पा रहा, उनको इस वर्ष संतान प्लान करने के लिए अच्छा योग दिखाई देता है। वो लोग जो हायर स्टडीज़ की तैयारी कर रहे हैं, कंपटीशन की फाइट कर रहे हैं वो बच्चे, तो उनकी कंपटीशन को लेकर के कोई विश पूरी हो सकती है। और वो लोग जो डॉक्टरी के पेशे में हैं उनके लिए विशेष रूप से इस वर्ष में आपकी भी विश पूरी हो सकती है, ये मैं कहना चाहूँगा। यानी कि आपका भाग्य साथ देगा और पिता को लेकर के जो आपके मन में दुविधा चल रही है स्वास्थ्य को लेकर के, तो वो विश भी आपकी पूरी होगी कि उनका स्वास्थ्य बेटर होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद मैं आपसे नेक्स्ट बात करना चाहूँगा सिंह राशि के विषय में। सिंह राशि की जो विश पूरी होगी वो है सबसे ज़्यादा, तो मैं चाहता हूँ कि सिंह वालों की ही पूरी हो, क्योंकि आप लिटरली बहुत ज़्यादा पिछले दो ढाई सालों से बुरे फेस को बहुत ज़्यादा आपने देखा है और आप स्वास्थ्य को लेकर के, कर्जे को लेकर के, तनाव को लेकर, टेंशन, बाधा, पुलिस केस, मुकदमे को लेकर के सबसे ज़्यादा पीड़ा में रहे हैं। तो आपकी जो विशेष विश है वो पूरी होगी, आपका स्वास्थ्य तो बेटर होगा। सबसे देखिए, स्वास्थ्य है तो सब कुछ है, इसलिए हेल्थ is wealth कहा जाता है, वो पूरा होगा। सेकंड चीज़, दाम्पत्य जीवन को लेकर के जो कलह कलेश चल रही थी तो वो विश आपकी पूरी होगी, उसमें आपको रिलीफ मिलेगा। थर्ड इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपका भाग्य का सहयोग। बिना भाग्य के कुछ नहीं है। तो जो लोगों का कोई विशेष काम रुका हुआ है, फंसा हुआ है, बहुत लंबे समय से प्रयास कर रहे हैं, असफल हुए जा रहे हैं, ऐसे लोगों की भी विश पूरी होगी, विशेष रूप से सिंह राशि की। इसके अलावा गुरु राहु का एक चंडाल दोष का प्रभाव जरूर इस वर्ष में रहना है, इसलिए आपको एक पुखराज रत्न अभी से धारण कर लेना चाहिए ताकि इस चंडाल दोष का प्रभाव आपके जीवन में कम देखने को मिले।
आपकी ये विश पूरी होगी। अब आपसे बात करना चाहता हूँ नेक्स्ट नंबर पर कौन सी विश आपकी, किस राशि की विश पूरी होगी, तो वो मैं आपसे कहूँगा जितने भी जातक तुला के मुझे अभी सुन रहे हैं, आपके लिए सबसे ज़्यादा आपके विश को पूरा करने में शनि का इम्पोर्टेंट रोल रहने वाला है। शनि जी हाँ, न्यायमूर्ति, कर्मफलदाता, शनि आपके भाग्य के विधाता, शनि आपके सुख साधन दाता, शनि आपको संतान सुख दे, देने वाला दाता, यानी कि शनि का इम्पोर्टेंट रोल तो रहना ही है। इसके अलावा जो लोग कर्जे में डूबे हुए हैं और जिन लोगों को सारे तरफ से ऐसा लग रहा है कि रास्ते अब बंद हो गए हैं, अब कुछ नहीं है, ऐसे लोगों के लिए भी यहाँ पर एक उम्मीद जगेगी, आपकी विश पूरी होगी और आपका जीवन साथी और व्यापारिक पार्टनर, इनके माध्यम से आपका भाग्य उदय होगा, भाग्य की उन्नति होगी। ऐसी एक विश आपकी पूरी होती हुई नजर आ रही है। आप अपनी कोई विशेष विश को पूरा कर पाएंगे, ऐसा आपकी Kundli कहती है। दोस्तों, राहु के दान आपको करते रहना चाहिए। अब मैं आपसे बात करूंगा धनु राशि की। आपकी जो विश होगी वो सबसे इंपॉर्टेंट है आपकी संतान, आपका पेट, आपका स्वास्थ्य और आपका संतान के साथ चलने वाला कलह कलेश और परिवार में जो मनमुटाव चल रहे हैं वो, इन सभी दृष्टिकोणों से ये पांच विश आपकी शुभ रूप में पूरी होती हुई नजर आ रही हैं। इसके अलावा आपकी राशि के स्वामी मई महीने से आपको बहुत ज़्यादा सहयोग करने लगेंगे, यानी कि जो देवगुरु बृहस्पति हैं वह भी आपकी विश को पूरा करेंगे, शुभ रूप में करेंगे, ऐसा आपकी पत्रिका कहती है। अब मैं आपसे बात करना चाहूँगा विशेष रूप से नेक्स्ट राशि के बारे में और उसका नाम रहेगा कुंभ। जितने भी जातक अब एट प्रेजेंट कुंभ के सुन रहे हैं, आपकी जो विश पूरी होगी वो है दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण आपका खोया हुआ सम्मान, आपका एक मेंटल रिलैक्सेशन। आप कुंभ वालों बिल्कुल भी मानसिक रूप से प्रसन्न नहीं हैं, आप सबसे ज़्यादा तनाव में, स्ट्रेस में कार्यों को लेकर के चल रहे हैं। आप पीड़ा, मतलब सब कुछ अच्छा होते हुए भी आप अच्छा फील नहीं कर रहे। आपको सबसे बड़ा रिलैक्स इस चीज़ का मिलेगा। दूसरा आपको जो रिलैक्स मिलने वाला है वो है आपके सगे संबंधी भाई बहनों के साथ चलने वाला मन मुटाव, उस चीज़ से आप बाहर निकल जाएंगे, ऐसा आपकी पत्रिका इशारा कर रही है। और साथ में मैं ये कहना चाहूँगा कि कोई भी बड़ा का धन का लेन देन करना है, कोई पैसे का, तो अप्रैल एंड से पहले पहले कर लीजिए, आपकी वो विश भी पूरी हो जाएगी। अब आपसे बात करना चाहूँगा मैं नेक्स्ट राशि की, और वह रहेगी वृषभ। आपकी जो विश पूरी होगी दोस्तों वो है सबसे इम्पॉर्टेंट भाग्य की रुकावट, आपके बनते कार्यों की अड़चने और पिता को लेकर के स्वास्थ्य और आपके बैक पेन को, वेरिकोज वेन्स को, बैक को, सर्वाइकल को लेकर के पीड़ा चल रही है, उस विश को भी आपकी पूरी करेंगे। यानी कि आपका संकट से काफ़ी ज़्यादा आप बाहर निकलते हुए नजर आ रहे हैं और इस संकट से बाहर निकालने में शनि का महत्वपूर्ण रोल रहेगा।
और देवगुरु बृहस्पति का रोल भी आपके जीवन में शुभ रूप में मई महीने तक रहेगा। उसके बाद शनिदेव गुरुदेव आपसे दान पुण्य धर्म कर्म ऐसे कार्य कराएंगे, ऐसी चीज़ों पर आपका पैसा खर्च होगा, ये मैं आपसे कहूँगा। अगर हम ओवरऑल बात करें तो आप सबसे ज़्यादा आप ये कोशिश करिए कि आप अपने बिजनेस को या अपनी जॉब को स्टैब्लिश कर लें, क्योंकि जॉब स्टैब्लिश करने के लिए शनि ने आपकी विश पूरी करने का संकल्प ले लिया है, यानी कि एक शश नाम का महापुरुष राजयोग आपके जीवन को संवारेगा। कर्क राशि की यदि मैं बात करूं तो मैं ये बोलूंगा आपकी जो विश पूरी होगी उसके अंदर सबसे बड़ा रोल रहेगा स्वयं गुरुदेव का, जो आपके पैसे की विश को पूरा करेंगे, आपकी न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति की विश को पूरा करेंगे, परिवार में जो मतभेद चल रहे हैं उससे आपको बाहर निकालने का कार्य करेंगे, और साथ में जो भाषण शक्ति होती है, काव्य कला होती है, इंसान की वाणी होती है, ये विश आपकी पूरी करेंगे। यानी कि आप और आपकी प्रारंभिक विद्या, जो बच्चे अभी इस समय कमज़ोर चल रहे हैं विद्या के क्षेत्र में, तो उनको विद्या का सुख प्राप्त होगा। ऐसी तमाम परिस्थितियां आपके लिए आपकी Kundli में शुभ रूप में बनती हुई नजर आ रही है। इसके बाद जो आपकी नेक्स्ट विश पूरी होगी आ, वो होगी फिर लगभग सितंबर अक्टूबर के बाद, यानी कि नवंबर और दिसंबर में वर्ष दो हज़ार तेईस में आपका कोई विशेष काम सिद्ध होगा। जितने भी जातक कन्या के मुझे सुन रहे हैं, आपके लिए विशेष रूप से गुरु भी कमज़ोर हो जाएंगे, शनि भी कमज़ोर हो जाएंगे, तो आपकी विश पूरी होने में अड़चने ज़्यादा आएंगी, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। तो आपके लिए अप्रैल तक का समय बहुत अच्छा है, इसको आप भुनाइए और आप काम करिए। पहले चार महीने में आपकी विशेष इच्छाओं की पूर्ति होगी, उसके बाद थोड़ी रुकावट दिखाई पड़ती है। अब आपसे बात करना चाहूँगा वृश्चिक की। जितने भी जातक मुझे भी सुन रहे हैं वृश्चिक के, आपकी विश पूरा करने में शनि का एक इन्वॉल्वमेंट रहेगा और सबसे ज़्यादा स्वयं मंगल का, जो आपकी राशि के स्वामी है, आपको दाम्पत्य सुख दे देंगे। इसके अलावा शनि ग्रह के द्वारा आपको प्रॉपर्टी, ज़मीन जायदाद, खेती बाड़ी, ऑर्गेनिक खेती, या फिर जो लोग गाड़ी वाहन के शौकीन हैं उनको वो चीज़ पूर्ति हो जाएगी, मकान का सुख मिल जाएगा। ऐसी विश आपकी पूरी होती हुई नज़र आ रही है। शिक्षा के क्षेत्र में कुछ रुकावटें रहेंगी, वो विश आपकी अधूरी रह सकती है। बाकी आपका धन धान्य के दृष्टिकोण से पहले चार महीने आपको ग्रहों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। अब मैं मकर राशि की बात करूं तो मकर में जो विश पूरी हो रही है वो सबसे इंपॉर्टेंट तो हो रही है मान सम्मान, यशो उपलब्धि की और धन धान्य को लेकर के हो रही है। ये चार पांच विश आपकी विशेष पूरी होंगी। और मई महीने से फिर देवगुरु बृहस्पति जॉब में आपकी इच्छाओं की पूर्ति करेंगे। जॉब स्विच करनी है तो उसके बाद योग बनेगा। मन वांछित जॉब लगना, ऐसा आशीर्वाद आपको ग्रहों के द्वारा प्राप्त होगा। अब नेक्स्ट जो मैं बात करूंगा वो है मीन राशि।
आपकी जो विश पूरी होगी दोस्तों वो है सबसे ज़्यादा धन धान्य को, परिवार को लेकर के और आपके खर्चों पे नियंत्रण को लेकर के और कर्जे से मुक्ति को लेकर के, इन चीज़ों में आपको काफ़ी बड़ी राहत मिलेगी। और इसके अलावा मैं ये कहूँगा कि आपको पुखराज रत्न धारण करके रखना चाहिए। दोस्तों ये हैं आज सभी बारह राशियों के बारे में मैंने आपसे चर्चा करी। यदि आप भी Kundli बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ या रत्न लेना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। अभी आपसे इजाज़त चाहता हूँ। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।